दीरे-दीरे मुझे एक hierarchy समझ में आने लगा हूँ यह friends का hierarchy है तुम्हें समझ में आएगा हूँ देखो यार कोई भी friend circle होता है ना तो उसमें एक generally होता है dawn उसकी बहुत इज़त होती है और बाकी जो एक दो होते हैं वो थोड़े उसे lower level के और उससे भी नीचे जिसका सब कोई मजाकोजाक उड़ाते रहता है और मज़े लेता रहता है क्योंकि सब को पता है कि यह जो lowest level के जो लोग है इनका उन्हें कभी ऐसा जरूरत नहीं परने वाला है ना तो ठीक है मज़े मारने के लिए ठीक है लेकिन होता है यार अगर तुम ध्यान से देखो तो friends में भी एक hierarchy होता है एक जिसका बहुत जादा इज़त है दूसरा जो जिसका बहुत जादा इज़त है उसके closest है वो है तो उसका भी थोड़ा बहुत इज़त है और सब से नीचे जो होते हैं जिनका कोई इज़त नहीं ह इसा होते हैं कि अपना मजाक उड़ा की वो बाकियों को हसाते खिलाते रहते हैं चूंकि उन्हें लगता है कि मेरा मजाक उड़ रहा है तो क्या हो कम से कम मेरा एक important है यह मुझे लगता है एक reality होता है कि तुम देखो कि अपने class में school में भी देखो कि जो मतलब पढ़ने मे भी बहुत अच्छे नहीं है जो sports में भी बहुत अच्छे नहीं है मतलब कुछ भी ऐसा कोई talent कोई skill नहीं है जिसको बहुत ज़्यादा respect किया जाए तो वो बहुत ज़्यादा अपना मजाक उड़ाने लगते हैं या फिर in general बहुत ज़्यादा मजाक करना चाहते हैं ताकि लोगों कमसे हम हसा सकें ठीक है जैसे मुझे याद है कि मैं पढ़ने में अच्छा नहीं था स्कूल में यह 789 10th class की बात है और मैं एक नहीं स्कूल में आया था 6th class में तो दोस्त भी नहीं थे बिलकुल तो मेरे लिए दोस्त बनाने का सबसे easy तरीका यही था कि बहुत सार जोक्स मारो और उस टाइम पर भाई मैंने बहुत सारी गालिया दिना भी स्टार्ट कर दिया था वैसे मूझ तो मेरा आज भी बहुत ही जादा क्या बहुत ही जादा अरे यार कुछ धंका टर्म नहीं मिल रहा उसके लिए corrupted है ठीक है ऐसा मैं जब दोस्तों से बात करता हू तो मैं कोई साफ सतरा इंसान की तरह बात नहीं करता ठीक है वो थोड़ा उसी टाइम से आया हुआ है लेकिन उस टाइम पर मुझे यही रिस्पॉंस मिल लगी हूँ कि मैं जब कालिया देता हूँ तो लोग बहुत हसते हैं तो मैं यह थोड़ा और भी क्यों ना करूँ वेलकम्ड है ना तो यह सारे चीज ना मैं जब कॉलेज में जब मेरे फ्रेंड सरकल बन रहते तो मैं यह रिपीट होते वह देख रहा था तो मुझे पता है कि मेरा क्या पोजिशन था मेरा सबसे नीचे वाला पोजिशन था ठीक है क्योंकि में पस कोई और स्किल्स नहीं है ना और अगर मैं यह फिर से होने दूँ तो अगले चार साल भी यह होने वाला ठीक है तो मुझे पता था कि इससे कुछ जादा फाइदा है नहीं तो क्यों ना हम क्यों ना वो स्किल्स को डेवलप करे है ना जैसे जैसे मैंने बताया कि यह जो अंटोल्ड हिडन हारार्क है लोगों का उसमें क्या होता है एक इनसान के पास या तो बहुत ज़्यादा ग्यान हो यानि कि वो टॉपर हो या तो उसके पास बहुत सारा पैसा हो या तो उसके बाप के पास बहुत ज़्यादा पैसा हो या फिर कोई एथलीट हो और बहुत ज़्यादा हटा-कटा हो ब कि अगर तुम ध्यान से देखोगे तो कई लोग वो रस्ता भी पकड़ते हैं और इस वेरी पॉसिबल मेरा एक दोस्त था वो भी ऐसे उसका सेम प्रॉब्लम था उसका हाइड भी कम था कुछ 5-3 ऐसा कुछ था और बहुत ही पतला था तो मैं उससे जादा इंटरैक्ट नहीं और उसने बना भी लिया बहुत ही जादा हाइट कम था फिर भी चौड़ा हो गया और अच्छागासा शेप में आ गया है न तो उसने उस तरह से अपना वाल्यू क्रियेट किया मुझे नहीं लगा कि मैं बाडी बना सकता हूँ ठीक है और उपर से मुझे जादा फाइदा पढ़ाई कर ले तो उससे करियर और भी अच्छा बन जाएगा तो फिर मैंने शायद वो रस्ता पिक किया कि मुझे बहुत सारा पढ़ाई करना चाहिए और सीधा टॉपर बन जाना चाहिए तो उससे भी काफी respect बनता है एक तरह से यह packing orderly समझ लो कि society में किसका value होता है औ और मुझे अच्छा नहीं लगता है कोई मुझे से disrespectfully बात करता है तो मुझे लगता है कई हद तक वो ego भी blame है जो कि मुझे लगता है अच्छा भी है क्योंकि तुमसे कोई क्यों है disrespectfully बात करे रहे यार सब को सब कोई दो चीज़ शायद expect करता है यह कहीं नहीं बोला गया नहीं बोला गया तो अभी बोल देता हूं हर कोई दो चीज़ expect करता है एक respect और दूसरा love है न तो ज्यादा नहीं होता है इंसान को तो अगर respect नहीं मिल रहा है इंसान को कहीं तो कुछ न कुछ करना चाहिए मुझे लगता है अगर तुम्हें कोई group या society या community में respect नहीं मिल है मतलब जब तक मैं 3rd या 4th semester तक पहुच गया था academically काफी excel करने लगा था तो एक naturally होता ही है और इस पर मुझे ज़्यादा शौक नहीं लगा क्योंकि मैं बच्पन से देखा था कि जो पढ़ने में अच्छ होते हूं उसका काफी respect होता है कमसे community society में तो ऐसा होता है ठीक है तो ये सारे कुछ कारण थे जिसके वज़े से मैंने और भी ज़्यादा effort दिया जैसे बहुत सारा mixture है न यार जैसे मैंने पढ़ा ही क्यों चुना है न क्योंकि मैं martial art में भी था हो सकता है कि मैं ये भी रस्ता पिक कर सकता था कि बहुत ही ज़्यादा athletics में घुस जाओं जिस मुझे ये career चाहिए इसमें excel करना है मुझे तो सारे combination के वज़े से मैंने वो pick किया तो इन सब reasons के वज़े से एक इंसान change हो गया ये बोल सकते हो ठीक है तो ये main reason था कि मैंने बहुत जादा अचानक से पढ़ना start किया और इसलिए मैं ये भी बोलता हूँ कि life में गलतिया कर मुझे ये repeat नहीं होने देना क्योंकि मुझे पता है मैंने क्या किया उसके वज़े से मुझे क्या result मिला मुझे पता है मैं फिर से वो कर रहा हूँ तब वो problem है क्योंकि अभी तक तो 18 साल के age में बहुता चीज रिफ्लेक्स में हुआ जैसा था वैसा होते गया एक इनसान को ज्यादा समझ नहीं था लेकिन अब तो समझ है तो अब तुम चीज़ों को change कर सकते हो और यह बस एक ही example नहीं है कई लोग यह चीज मेरी तरह देखते हैं जब वो college में घुचते हैं और कई लोग यह देखते हैं जब वो college से निकल चुके होते हैं और पूरा का पूरा college ही उन्होंने goal कर दी होता है ठीक है जैसे 11-12 में कहीं बहुत सारे cases मैंने ऐसे देखे हैं कि 11-12 में तो भाई क्या तोड़ student था लेकिन उसके बाद इतना मज़ा किया है उसने college में इतना मज़ा किया कि किसी तरह 6CGP लेकर निकला है वो graduate हो के बिना job किया ठीक है तो उसके बा बिलकुल ही bottom student था college में बिलकुल topper student था अब जब मैं बार्क पहुचा तो मुझे combination बना था topper और bottom का जैसे तुम बार्क के end में अगर तुम मेरा situation देखो तो वो यह है कि मैं बार्क के training school में bottom हूँ और national level isro exam में rank 4 लेके आया हूँ तो मैं क्या हूँ मैं एक topper और bottom का combination हू वो मैं इसलिए बन पाया क्योंकि मैं school life में bottomer था और college life में topper था तो मुझे ना bottomer होने का कोई डर था ना ही मुझे topper बनने का कोई greed था क्योंकि मुझे दोनों side पता है ठीक है अब वही situation तुम उन्हें देख सकते हैं जो 11 तो बहुत ही अच्छे student था फिर college और उन्हें ग गलती एक gift की तरह बन जाता है तुम्हाय लिए जो तुम एक lesson जो सीखे हो वो शयद तुम कभी न भूल पाओ वो लेसन तुम्हारा life का एक बहुत important signature बन जाता है जो तुम्हें define करने लगता है